ओम शान्ती चार पाच दोहजार चौबीस की मुड़ी है मुख्य रूप से बाबा ने कहा जैसे गर्मी में पंखे चलते हैं तो रिफ्रेश कर देते हैं ऐसे सदा स्वधर्शन चक्र फिराते रहो तो रिफ्रेश रहेंगे बचे पूछते हैं स्वधर्शन चक्र धारी बनने में कितना समय लगता है बाबा कहते बचे एक सेकंड तुम बचों को स्वधर्शन चक्र धारी जरूर बनना है क्योंकि इससे ही तुम चक्र वर्ती राजा बनेंगे स्वादर्शन चक्र फिराने वाले सूर्यवन्शी बनते हैं फिर कहा एक बाब के संग से स्वयम को पारस बुद्धी बनाना है संपूर्ण निर्विकारी बनना है कू संग से दूर रहना है सदा इसी खुशी में रहना है कि हम स्वादर्शन चक्र धारी सो नई दुनिया के मालिक चक्रवर्ती बनते हैं शिबाबा आये हैं हमें ज्ञान सूर्यवन्शी बनाने हमारा लक्ष ही यहा है अब सुनते हैं महवाक्यों को विस्तार से बाबा ने कहा मीठे वच्चे बाब जो सुनाते हैं वो तुम्हारे दिल पर छप जाना चाहिए तुम यहां आये हो सूर्यवन्शी घराने में उच पदपाने तो धारना भी करनी है प्रश्न है सदा रिफ्रेश रहने का साधन क्या है? उत्तर जैसे गर्मी में पंक्हे चलती हैं तो रिफ्रेश कर देते हैं ऐसे सदा सुधर्शन चक्र फिराते रहो तो रिफ्रेश रहेंगे बचे पूछते हैं सुधर्शन चक्र धारी बनने में कितना समय लगता है? बाबा कहते बचे एक सेकंड तुम बच्चों को स्वादर्शन चक्रधारी जरूर बनना है क्योंकि इसे ही तुम चक्रवर्ती राजा बनेंगे स्वादर्शन चक्र फिराने वाले सूर्यवन्शी बनते हैं ओम शान्ती, पंखी भी फिरते हैं, सबको रिफ्रेश करते हैं तुम भी स्वदर्शन चक्रधारी बन बैठते हो तो बहुत रिफ्रेश होते हो। स्वदर्शन चक्रधारी का अर्थ भी कोई नहीं जानते हैं। तो उनको समझाना चाहिए। नहीं समझेंगे तो चक्रवर्ती राजा नहीं बनेंगे। स्वधर्शन चक्रधारी को निश्चे होगा कि हम चक्रवर्टी राजा बनने लिए स्वधर्शन चक्रधारी बने हैं श्रे क्रेश्न को भी चक्र दिखाते हैं लक्ष्मी नारायन कमबाइन को भी देते हैं अकेले को भी देते हैं स्वधर्शन चक्र को भी समझना है तभी चक्रवर्ती राजा बनेंगे। बात तो बहुत सहज है। बच्चे पूछते हैं बाबा स्वधर्शन चक्रधारी बनने में कितना समय लगेगा। बच्चे एक सेकंड फिर तुम बनते हूँ विष्णुवन्शी देवताओं को विष्णुवन्शी ही कहेंगे। विष्णुवन्शी बनने के लिए पहले तो शिव वन्शी बनना पड़े। फिर बाबा बैट सूरी वन्शी बनाते हैं। अक्षर तो बहुत सहज है। हम इस दुनिया के मालिक चक्रवर्ती बनते हैं। स्वदर्शन चक्रधारी सो विष्णुवन्शी बनने में एक सेकंड लगता है। बनाने वाला है शिव बाबा। शिव बाबा विष्णुवन्शी बनाते हैं और कोई बना न सके। यह तो बच्चे जानते हैं। वंशी कहते हो, ग्यान सूर्येलंशी अक्षर बहुत अच्छा है, विश्नु था सत्यू का मालिक, उसमें लक्ष्मी नारायन दोनों है, यहां बच्चे आये हैं, लक्ष्मी नारायन, अत्वा विश्नु वंशी बनने के लिए, इसमें खुशी भी बहुत होती है, नई दुन प्रादर्शनी में तुम समझाते हो तुम्हारी aim object ही यहाँ है बोलो यहाँ बहुत बड़ी university है इसको कहा जाता है रुहानी spiritual university aim object इस चित्र में है बच्चों को यहाँ बुध्धी में रखना चाहिए कैसे लिखे जो बच्चों को समझाने में एक सेकिन लगे तुम ही समझा सकते हो उनमें भी लिखा हुआ है हम विश्णु वन्शी देवी देवता थे जरूर अर्थात देवी देवता कुल के थे सुरके मालिक थे बाग समझाते हैं मीठे मीठे बच्चे भारत में तुम आज से 5000 वर्ष पहले सुर्य वन्शी देवी देवता थे बच्चों को अब बुद्धी में आया है शिब बाबा बच्चों को कहते हैं हे बच्चों तुम सत्यूग में सुर्य वन्शी थे शिब बाबा आया था सूर्य वन्शी घराना स्थापन करने बरोबर भारत स्वर्ग था यही पूज्य थे पूजारी कोई भी नहीं थे पूजा की कोई सामगरी नहीं थी इन शास्त्रों में ही पूजा की रस्म रिवाज आदी लिखी हुई है यहाँ है सामगरी तो बेहत का बाप शिब बाबा बैट समझाते हैं वो है ज्ञान का सागर मनुष्य स्रिष्टी का बीज रूप उनको व्रिक्षपती अथवा ब्रिहसपती भी कहते हैं ब्रिहसपती की दशा उँचते उँच होती है ब्रिक्षपती तुमको समझा रहे हैं तुम पूजय देवी देवता थे, फिर पुजारी बने हो, जो देवताई निर्विकारी थे, फिर वो कहा गए, जरूर पुनर जनम लेते लेते नीचे उतरेंगे, तो एक एक अक्षर नूट करना चाहिए, दिल पर या कागस पर, यह कौन समझाते हैं, शिप बाबा, वही स् रचते हैं, शिप बाबा ही बच्चों को स्वरका वर्सा देते हैं, बाप बेगायर और कोई दे न सके, लौकिक बाप तो है देहधारी, तुम अपने को आत्मा समझ, पारलौकिक बाप को याद करते हो बाबा, तो बाबा रिस्पॉंस करते हैं हे बच्चों, तो बेहत का बाप हो गया न, बच्चों, तुम सूरिवंशी देवी देवता पूजे थे, फिर तुम पूजारी बने, यह है रावन का राज्य, हर वर्ष रावन को जलाते हैं, फिर भी मरता ही नहीं है, बारा मास के बाद फिर रावन को जलाएंगे, गोया, सिद्ध कर दिखाते हैं, ह सत्यूग में सभी श्रेष्ठाचारी थे, अभी कल्यूग पुरानी भ्रष्टाचारी दुनिया है, यह चक्र फिरता रहता है, अभी तुम प्रजा पिता ब्रह्मा वन्शी संगम यूग पर बैठे हो, तुम्हारी बुद्धी में है, के हम ब्रामन है, अभी शुद्र कुल के नहीं है, इस समय है ही आसुरी राज्य, बाप को कहते हैं, हे दुख हरता सुक करता, अब सुक कहा है, सत्यूग में, दुख कहा है, दुख तो कल्यूग में है, दुख हरता सुक करता है ही शिप बाबा, वो बरसा देते ही है सुक का, सत्यूग को सुक धाम कहा जाता है, व दोने की दरकार नहीं, समय पर पुरानी खाल छोड़ दूसरी ले लेते हैं, समझते हैं, अब शरीर बुढ़ा हुआ है, पहले बच्चा सतो गुणी होता है, इसलिए बच्चों को ब्रम्ह ज्यानी से उच समझते हैं, क्योंकि वो तो फिर भी विकारी ग्रिहस्ती से सन्यासी बनते हैं, तो उनको सब विकारों का पता है, छोटे बच्चों को यह पता नहीं रहता है, इस समय सारी दुनिया में रावन राज्य, ब्रश्टाचारी राज्य है, श्रेष्टाचारी देवी देवताओं का राज सत्यूग में था, अभी नहीं है, फिर हिस्ट्रे बुद्धी बनने का युग बाप आकर पत्थर बुद्धी से पारस बुद्धी बनाते हैं कहा जाता है संग तारे कुसंग बोरे सत्थ बाप के सिवाए बाकी दुनिया में है ही कुसंग बाप कहते हैं मैं संपोन निर्विकारी बना कर जाता हूं फिर संपोन विकारी कौन बनाते हैं, कहते हैं हम क्या जाने, अरे नेर्विकारी कौन बनाते हैं, जरूर बाप ही बनाएंगे, विकारी कौन बनाते हैं, यह किसको पता नहीं है, बाप बैठ समझाते हैं, मनुष्य तो कुछ भी नहीं जानते हैं, रावन राज्य है न, कोई क बाप मर जाता है पूछो कहां गया कहेंगे स्वर्गवासी हुआ अच्छा तो इसका मतलब नर्क में था न तो तुम भी नर्कवासी ठेहरे न कितना सहज है समझाने की बात अपने को कोई भी नर्कवासी समझते नहीं है नर्क को वैशाले स्वर्ग को शिवाले कहा जाता है आज से पांच हजार वर्ष पहले इन देवी देवताओं का राज्य था तुम बिश्व के मालिक महराजा महरानी थे फिर पुनर जनम लेना पड़े पुनर जनम सबसे ज्यास्ती तुमने लिया है इनके लिए ही गायन है आत्माई परमात्मा अलग रहे बहुकाल तुमको याद है तुम पहले पहले आदी सनातन देवी देवतादरम वाले ही आए फिर 84 जनम ले पतित बने हूँ अब फिर पावन बनना है पोकारती भी है ना पतित पावन आओ तो सर्टिफिकेट देते हैं के एक ही सद्गुरु सुप्रीम आकर पावन बनाते है खुद कहते हैं इसमें बैटकर मैं तुमको पावन बनाता हूँ बाकी 84 लाख योनिया आदी है नहीं 84 जनम है इन लक्षमी नारायन की प्रजा सत्यूग में थी अब नहीं है कहां गई? उनको भी 84 जनम लेना पड़े जो पहले नंबर में आते हैं वही पूरे 84 जनम लेते हैं तो फिर पहले वो जाने चाहिए देवी देवताओं की वर्ल्ड की हिस्ट्री रिपीट होती है सूर्यवन्षी, चंद्रवन्षी, राज्य, मस्ट रिपीट बाप तुमको लायक बना रहे हैं तुम कहते हो हम आए हैं इस पाठशालावा युनिवर्सिटी में जहां हम नर से नारैन बनते हैं हमारी एम अबजेक्ट यहाँ है जो अच्छी रीती पुर्षाट करेंगे वही पास होंगे जो पुर्षाट नहीं करेंगे तो प्रजा में कोई बहुत साहुकार बनते हैं कोई कम यहां राजधानी बन रही है तुम जानते हो हम श्री मत पर श्रेष्ठ बन रहे हैं श्री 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 शिप बाबा की मत पर श्री लक्ष्मी नारान वा देवी देवता बनते हैं श्री माना श्रेष्ठ अब किसको श्री नहीं कह सकते परंतु यहां तो जो आएगा सबको श्री कह देंगे श्री फलाना अब श्रेष्ठ तो सिवाय देवी देवताओं के कोई बन नहीं सकता भारत श्रेष्ठ ते श्रेष्ठ था रावन राज्य में भारत की महिमा ही खलास कर दी है भारत की महिमा भी बहुत है तो निंदा भी बहुत है भारत बिलकुल धनवान था अब बिलकुल कंगाल बना है देवताओं के आगे जाकर उनों की महिमा गाते हैं हम निर्गुन हारे में कोई गुन ना ही, देवताओं को कहते हैं, परन्तु वो रहम दिल थोड़े ही थे, रहम दिल तो एक को ही कहा जाता है, जो मनुष्य से देवता बनाते हैं, अभी वो तुम्हारा बाप भी है, टीचर भी है, सद्गुरू भी है, गैरंटी करते हैं, मेर को याद करने से तुम्हारे जनम जनमांतर के पाप भस्म होंगे, और साथ ले जाओंगा, फिर तुमको नई दुनिया में जाना है, यहाँ पांच हजार वर्ष का चक्र है, नई दुनिया थी, सो फिर जरूर बनेगी, दुनिया पतित होगी, फिर बाप आकर पावन बनाए बाकी यह तो जैसे गुडियों की पूजा करते रहते हैं, उनको यहाँ पता नहीं, रावन का दस शीष क्यों देते हैं, वेशनों को भी चार भुजा देते हैं, परन्तु कोई ऐसा मनुष्य थोड़ी ही कभी होता है, अगर चार भुजा वाला मनुष्य होता, तो उससे ज बाक को दो भुजा है, कुछ भी जानते नहीं, भाक्ती मार्क के शास्त कंठ कर लेते हैं, उन्हों के भी कितने फॉल्वर्स बन जाते हैं, कमाल है, यह तो बाप ग्यान की ओथरीटी है, कोई मनुष्य ग्यान की ओथरीटी हो न सके, ग्यान का सागर तुम मुझे कहते हो, ओल्माइटी ओथरीटी, यह बाप की महिमा है, तुम बाप को याद करते हो, तो बाप से ताकत लेते हो, जिससे बेश्व के मालिक बन जाते हो, तुम समझते हो, हमारे में बहुत ताकत थी, हम निर्विकारी थे, सारे बेश्व पर अकेले राज्य करते थे, तो यह लक्ष्मी नारयन सारे बेश्व के मालिक थे, यह माइट उन्हों को कहां से मिली, बाप से, उच ते उच भगवान है न, कितना सहज समझाते हैं, यह 84 के चक्र को समझना तो सहज है न, जिससे ही तुमको बादशाही मिलती है, पतित को बेश्व की बादशाही मिलना सके, पतित तो उन्हों के आगे जुकते हैं, समझते हैं हम भगते हैं, पावन के आगे माथा टेकते हैं, भगती मर्ग भी आधा कल्ब चलता है, अभी तुमको भगवान मिला है, भगवान उवाच, मैं तुमको राजियोग सिखलाता हूं, भगती का फल देने आया हूं, गाते भगवान किसी न किसी रूप में आ जाएंगे बाप कहते हैं मैं कोई बैल गाड़ी आदि में थोड़ ही आऊंगा जो उच ते उच था फिर 84 जनम पूरे किये हैं उनमें ही आता हूं उत्तम पूरुष होते हैं सत्युग में कल युग में है कनिष्ठ तमो प्रधान अभी तमो प्रधान से सतो प्रधान बनते हो बाप आकर तमो प्रधान से सतो प्रधान बनाते हैं यहाँ खेल है इसको अगर समझेंगे नहीं तो स्वर्ग में कभी आएंगे नहीं अच्छा मीठे मीठे सिकिलदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते बाबा नमस्ते धाणा के लिए मुख्ये सार पहला एक बाब के संग से स्वयम को पारज बुद्धी बनाना है संपूर निर्विकारी बनना है कू संग से दूर रहना है दूसरा सदा इसी खुशी में रहना है के हम सोधर्षन चक्रधारी सो नई दुनिया के मालिक चक्रवर्ती बनते हैं शिब बाबा आये है हमें ज्ञान सूरिवन्शी बनाने हमारा लक्ष ही यहा है वरदान है बेगनों को मनोरंजन का खेल समझ पार करने वाले निर्वेगन विजई भव विस्तार है बेगन आना यह अच्छी बात है लेकिन बेगन हार न खिलाए बेगन आते ही है मजबूत बनाने के लिए इसलिए बेगनों से घबराने के बजाए उन्हें मनोरंजन का खेल समझ पार कर लो तब कहेंगे निर्वेगन विजई जब सर्व शक्तिमान बाब का साथ है तो घबरानी की कोई बात ही नहीं सिर्फ बाब की याद और सेवा में विजई रहो तो तब बिग्न वा माया आती है। बिजी रहो तो माया वा बिग्न किनारा कर लेंगे। स्लोगन है सुख के खाते को जमा करने के लिए मरियादा पूर्वक दिल से सब को सुख दो। कर दो जमा कर दो। कर दो, जमा कर दो उनता है धूर्वक was खाते अक्वित, जमाम के खाते है같़ के दो न मेंगे। किनमेट वार्वक वा झापो, लापन हो कि सब करदाए को सिधने कि झार कर दो दो। किनमेगे के जमें ढूर्वक मा क्यों है। झाल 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 झाल